हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग सभी। आज हम आपके लिए आए हैं जो मेरे प्यारे Class 12th के स्टूडेंट्स हैं, जो JEE 2024 का अभी उन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया है और अगला जो उनके सामने जो उनका एम है, जो गोल है, वो है बोर्ड के एग्जामिनेशन। उसमें से जो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो बिहार बोर्ड से हैं उनका तो बोर्ड का एग्जामिनेशन हो चुका है, लेकिन जो स्टूडेंट्स का अभी एग्ज़ाम होना बाकी है, चाहे वो स्टेट बोर्ड के हों या cbse बोर्ड के हों या किसी और अगर आईसीएसई से भी अगर हैं, तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए आज मैं स्पेसिफिकली Mathematics की कुछ बातें आपके सामने लेकर आया हूं। तो अभी आपकी जो सिचुएशन है अगर उसके बारे में हम बात करें तो स्टूडेंट एक है और JEE Main भी देना है, बोर्ड का एग्ज़ाम भी, फिर उसके आगे अगर आपका एम जो है जेई एडवांस का है, तो इन तीनों को बैलेंस करना, आप तीनों के अंदर इन्वॉल्व रहने वाले हैं। तो इसी के बारे में मैं आज आपसे डिस्कशन करूंगा। और जो स्पेसिफिकली बोर्ड की जो हम बात करेंगे उसके बारे में क्या Mathematics के हिसाब से टिप्स ज़रूरी हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अभी अगर हम बात करें JEE Main का जो फर्स्ट अटेम्प्ट था वो तो आप दे चुके हैं, उसका रिजल्ट भी आपको पता है, तो कहीं ना कहीं नेशनल लेवल पे आपकी कहाँ प्रेजेंस है उसका भी आइडिया आपको लग चुका है। हो सकता है कि घर में अब ये डिस्कशन चल रहा हो कि अगर परसेंटाइल थोड़ी कम आई हो क्या थोड़ा बोर्ड पे ध्यान दे लीजिए, क्योंकि सोचिए एक ही स्टूडेंट को तीन तरह से जज किया जाता है। JEE Main के स्कोर पे, जिसमें छोटा सिलेबस थोड़ा कंस्टेंट होता है, पर इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों का होता है, ठीक है, और डीपर लेवल पे ज़्यादा नहीं जाते, हालांकि Mathematics में तो वो भी हम नहीं कह सकते, उसमें तो सवाल अच्छे ही आते हैं। बोर्ड का जो एग्जामिनेशन है इस पर थोड़ा फ़ायदा है हमें कि सिलेबस जो रहता है वो रहता है Class 12th का, ठीक है, तो इलेवेंथ वाले सारे टॉपिक्स हट जाते हैं। और ये बोर्ड का जो एग्जामिनेशन है, this is, इसको ऐसा माना जाता है कि this is more over a representation, किस तरीके से आप लिखते हैं, प्रैक्टिस कितने अच्छे से आपका जो वर्किंग स्टाइल है, लिखने का जो राइटिंग स्टाइल है, ठीक है, एक्सप्लेन करने का जो तरीका है, और टॉपिक्स जो रहते हैं थोड़े से रिलेटिवली ईजियर साइड पे जो रहते हैं, ये यहाँ पर चेक होगा। JEE Main की कट ऑफ क्लियर होगी तब जाके आपका जो सपना है वो जेई एडवांस की तरफ जाने वाला है। हम यहाँ पर उन स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं जिन्होंने क्लास टेंथ के बाद साइंस मैथ्स ये सोच के ली थी कि आईआईटी में सेलेक्ट होना है। उन्हीं सब स्टूडेंट्स के मेंटल स्टेट अभी क्या होगी वो मैं अगर आपको थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँ। फर्स्ट अटेम्प्ट का रिजल्ट आ चुका है तो कहीं ना कहीं हमें पता चल गया कि हम किस लेवल पे अभी चल रहे हैं। तो सवाल यही होगा कि सर ढंग से वापस से प्रिपेयर करना है और सेकंड अटेम्प्ट जो है उसकी तरफ हमें जाना है। लेकिन सर <clears throat> पूरा तो तैयारी हम कर लेते, बीच में बोर्ड का एग्जामिनेशन आ गया है। ऐसा सभी स्टूडेंट के साथ है, ठीक है। तो ये मत सोचो कि आप ही के साथ कुछ ज़्यादा नेगेटिव हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। इस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आप सोचिए जो Class 12th का आप रिवीजन करेंगे, मैं चैप्टर वाइज भी आपको बात करूंगा आगे जाके, तो उस पर आपको जो फोकस करेंगे तो सोचिए सेकंड अटेम्प्ट में जो आपका एम होगा कि भाई ये तो आपका हो चुका है, यहाँ पर आपके पास से फिर से दो बातें हैं, इलेवेंथ भी है और ट्वेल्थ भी है। तो Class 12th के स्टूडेंट्स को अभी तो जेईई एडवांस के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है, ठीक है। कोशिश ये करनी है कि जब वो Class 12th के लिए बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं तो उसका सिलेबस जो है Class 12th का उसको थरोली स्टडी करें, जिससे हम ये वाला जो सेगमेंट हमारा रहेगा इसको थोड़ा कवर करने की कोशिश करेंगे तीनों सब्जेक्ट के अंदर, पीसीएम के अंदर। बचा हुआ जो Class 11th का है, जब आपके पास बोर्ड और सेकंड अटेम्प्ट के बीच में जब गैप रहेगा तब हम इस Class 11th की तरफ फोकस करेंगे। अच्छी बात यह है कि जनवरी फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर अगर आपने देखा हो तो करीब 60% के आसपास, 62-63% के आसपास Mathematics में Class 12th का वेटेज रहा था, और बाकी बचा हुआ जो आपको दिख रहा है 37-36% के आसपास वेटेज वो रहा है किसका, Class 11th का, ठीक है। तो मतलब खेलना जो है वो मेजरली कौन सा सिलेबस है, Class 12th का ही है। तीनों के अंदर बहुत डिफरेंस है, आप जानते हैं। ये तो तभी दे पाएंगे जब वहाँ से क्वालिफाई होंगे और यहाँ से भी क्वालिफाई होंगे। बोर्ड की परसेंटेज का भी क्राइटेरिया है, JEE Main का भी क्वालिफाइंग का है, दोनों से अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे तभी हम इधर जा पाएंगे, वरना फॉर्म तक नहीं भरने देंगे, समझे। तो समझिएगा कि बोर्ड का एग्जामिनेशन जो होता है वो आपकी थोड़ी मेमोरी बेस्ड पावर्स को चेक करता है और किस तरीके से आप उसको लिखते हैं क्वेश्चंस को, इसकी हमें प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। आपको लगेगा हो सकता है कि मुझे या आपको ये फॉर्मूलेस पता है, लेकिन अगर आप देखें तो इसके अंदर भी कम क्वेश्चंस नहीं आते हैं। नेशनल न्यूज़ बनती है जब भी Mathematics का पेपर होता है तब कि इतने सारे क्वेश्चंस थे, Mathematics का बोर्ड का पेपर लेंदियर साइड पर था, क्वेश्चन छूट गए। तो इसके लिए इसका आपको मॉक टेस्ट और लिखने के तरीके ज़रूर पर ध्यान देना है और कोशिश ये करनी है। इसके लिए क्या करोगे आप, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो हर एग्जाम में बेनिफिट करते हैं। बोर्ड का एग्जाम दे रहे हो तो बोर्ड के प्रीवियस ईयर के देखेंगे, जेईई एडवांस का एग्जाम की तैयारी करोगे तो जेईई एडवांस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखोगे, और JEE Main का देखोगे तो इसके प्रीवियस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हमें ये आइडेंटिफाई करते हैं, ये समझाते हैं कि एग्जामिनर का माइंडसेट क्या है, समझ गए। पूरी बात को अब तक मैं समराइज करूं दो तीन लाइन के अंदर। फर्स्ट अटेम्प्ट हो चुका है, जो भी आपकी परसेंटाइल आई हुई हो दैट इज पास्ट, उसके बारे में ज़्यादा सोच के अब हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब हमारा जो अगला एम है, अगर ऊपर नीचे भी रिजल्ट आया है, perform best in board exam, ठीक है, इस पे हम फोकस करते हैं।
जो बात मैंने बोली ट्वेल्थ का सिलेबस का वेटेज ज़्यादा है, इलेवंथ का थोड़ा सा कम है JEE Main के अंदर भी, है ना। तो यहाँ जब हम ट्वेल्थ की प्रैक्टिस करेंगे तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए करेंगे। प्रैक्टिस के लिए क्या करते रहेंगे, मॉक टेस्ट को लिखना है पूरा तीन घंटे के अंदर ही। कोशिश ये करनी है कि आप वहाँ से पंद्रह मिनट कम बचाएँ और आप दो घंटे और पैंतालीस मिनट के अंदर आप मैथ्स का पेपर ख़त्म करने की कोशिश करें with good hand writing. Good hand writing के साथ आपको ये करना है ताकि वो रीडेबल और प्रेजेंटेबल अच्छा लगे, ठीक है। इसकी प्रैक्टिस आपको करनी है। कम से कम मॉक टेस्ट कितने लिखने हैं आपको, कम से कम मॉक टेस्ट पाँच लिखने हैं। नाइन मार्च को Mathematics का पेपर है तो आप उसके जब एक दो तो अभी लिख लीजिएगा और फिर जब जो गैप आएगा पेपर्स के बीच Mathematics का पेपर जब आने वाला होता है उसका उसी टाइम पर जब आपका पेपर का एग्जामिनेशन का टाइम है उस टाइम पर आपको ज़रूर कुछ और मॉक टेस्ट या सैम्पल पेपर्स आपको ज़रूर ट्राई करने हैं, है ना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप ज़रूर देखेंगे। जब ये दो बात हो जाएंगी उसके बाद जेईई एडवांस के बारे में मैं बोर्ड के एग्जामिनेशन और जेईई मेंस के बीच में एक बार फिर से सेशन लूंगा, तब मैं आपको समझाऊंगा। अब आज के इस सेशन में मैं आपको Mathematics के पेपर के बारे में, I hope आप सभी को मार्किंग स्कीम का आइडिया है, फिर भी थोड़ा सा ब्रीफ करते हुए आपको मालूम है कि यहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं जिसके अंदर अठारह तो एससीक्यू होते हैं और दो आपके पास से असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी क्वेश्चंस तो ये हैं, ये थोड़े आपको स्पीड में करने होंगे और ये बहुत ठीक ठाक लेवल पर, आसान लेवल पे ही आते हैं। तो कोशिश कीजिए कि आप इस अठारह में से बीस में से कम से कम एटीन मार्क्स यहाँ पर स्कोर करें एटलीस्ट, क्योंकि ये टाइम टेकिंग भी कम होते हैं। और कोशिश करिए पूरा सिलेबस आप कवर करके जाएं। सिलेबस पे भी मैं आऊँगा अभी, वेरी शॉर्ट, इसमें भी आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं है। टेन मार्क्स यहाँ पर हैं, कोशिश कीजिए सात से आठ मार्क्स आप कम से कम यहाँ पर लेकर आने की कोशिश करें। शॉर्ट आंसर्स टाइप क्वेश्चंस जो हैं वो छः क्वेश्चंस होते हैं, इसके अंदर चॉइसेस भी होती हैं किसी किसी क्वेश्चन में, हर सवाल में चॉइस हो ज़रूरी नहीं है। चॉइस का एक क्राइटेरिया और है, जैसे डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है तो डिफरेंशियल इक्वेशन चैप्टर के ही दो क्वेश्चंस होंगे, उसी में आपको चॉइस मिलेंगी। जैसे लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन हो गया या एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन हो गया, उसके अंदर आपको सॉल्व करके बताना हो ना। चैप्टर विद इन अ चैप्टर दोनों क्वेश्चंस के अंदर चॉइसेस। ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का है और और करके डिफरेंशियल इक्वेशन पूछ लिया, नहीं। प्रोबेबिलिटी में अगर चॉइस मिली तो दोनों क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी के होंगे, फिर आपको उसके अंदर से और करके दिया हुआ any one you can choose. यहाँ पे जो अठारह मार्क्स है, यहाँ पे आप कोशिश कीजिए कम से कम फोर्टीन टू फिफ्टीन मार्क्स आप यहाँ पर कोशिश करें। हर मॉक टेस्ट के अंदर ये एम लेके चलिए और वो तभी पूरा होगा जब आपका सिलेबस कवर होगा, इसकी आपने प्रैक्टिस की होगी। Then we come to the long type questions जो हैं, ये आपके पास चार क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। बीस मार्क्स का है, इसमें भी सेम आपको जो है फिफ्टीन मार्क्स के आसपास इसको एम करना ही करना है, मिनिमम मैं बात कर रहा हूँ, मिनिमम, है ना। और सोर्स बेस्ड जो होते हैं, केस स्टडीज या पैसेज कॉम्प्रिहेंशन वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, वो आपके पास तीन है, बारह मार्क्स है, एटलीस्ट सात या आठ मार्क्स आप यहाँ से कवर करने की कोशिश करें तो आपका रीजनेबली बहुत अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। ये एग्जामिनेशन देखो, स्टूडेंट एक ही है, तीन एजेंसीज हैं जो आपके एक स्टूडेंट को जज करती हैं। एक बोर्ड के हिसाब से कि उसका रिप्रेजेंटेशन और मेमोरी किस तरीके की है, है ना, और वो कितने लॉन्ग आंसर्स को डिस्क्रिप्टिव वे में समझा सकता है। JEE Main थोड़ा शॉर्टकट की तरफ चलता है, ऑप्शन सामने दिखते हैं, वैल्यूज वगैरह रख सकते हो। हालांकि आप देखोगे बीस क्वेश्चन यहाँ भी ऐसे ही है एस सी क्यू वाले टाइप के, JEE Main में भी बीस क्वेश्चन होते हैं, है ना, जो थोड़ा वैसा है, लेकिन बाकी सेगमेंट ज़्यादा है क्योंकि वेटेज अलग अलग है। ये सिर्फ ट्वेंटी मार्क्स का है, बाकी जो आपके सिक्सटी मार्क्स हैं वो दूसरे सेक्शन भी इसके अंदर है, है ना। JEE Main में आप तीन घंटे में तीनों सब्जेक्ट करते हैं, बोर्ड के अंदर तीन घंटे में आप एक ही सब्जेक्ट को करेंगे। ओके, तो ये आप मिनिमम इतना इतना आपको ट्राई करना है। अब आता हूं मैं थोड़ा सा इसी के डिटेल में, ये रहा जो मैंने अभी आपको समझाया, ठीक है। वन मार्क ईच होता है, वेरी शॉर्ट आंसर्स दो मार्क्स के हैं, अंडरस्टूड। सो टोटल मार्क्स आपके पास एट्टी मार्क्स है और तीन घंटे का आपके पास समय है। Mathematics के सिलेबस की तरफ चलते हैं। रिलेशन एंड फंक्शन आठ मार्क्स का है, ऐसा दे रखा है, पर आप ये मान के चलिए कि कोई ज़रूरी नहीं कि एग्जैक्टली जो नंबर मेंशन उसको वो फॉलो ही करें, बट रिलेटिवली एक हमें इनका जो आपस में कंपैरिजन वाला बात दिख जाता है। ट्वेल्थ Class में अलजेब्रा आप जानते हैं, अलजेब्रा इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों Class में होती है। ट्वेल्थ Class के हिसाब से अलजेब्रा के मार्क्स दस है, जिसमें आपके मैट्रिसेस आपको दिखेगा और इसके अंदर आपको जो है प्रोबेबिलिटी भी आपको दिखेगी। कैलकुलस थर्टी फाइव मार्क्स का रहेगा, vector three D fourteen, linear programming ये हाईलाइट रहेगा, ये आपको करना होगा कवर, ये आपको कवर करना है। और प्रोबेबिलिटी में भी एक सेक्शन आता है जब आप एक्सपेक्टेशन की बात करते हैं, ये वाले क्वेश्चंस आपको थोड़े देखने हैं ज़्यादा। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन को भी आपको देखना है, ये दो तीन प्रोफाइल्स थोड़ी आप ज़्यादा कवर कीजिएगा, है ना, फोकस रखें जो आपको प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन से पाँच साल के लास्ट फाइव इयर्स के आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप ट्राई कर सकते हैं और उनको एज ए मॉक टेस्ट ही दीजिएगा, है ना, कि आपने पूरा सिलेबस एनसीईआरटी से पढ़ लिया या आपकी जो एग्जाम्पलर बुक है जिसके कि आप सॉल्ड एग्जाम्पल देख के जाते हैं, जो रिसोर्स रेफरेंस बुक है आपकी, उसके बाद ठीक है, चलिए और बात करते हैं, ये टोटल मार्क्स आपके यहाँ बन जाएंगे। इंटरनल असेसमेंट तो आपको मालूम ही ट्वेंटी मार्क्स का होता है, यहाँ तो आपने बातचीत कर ही ली होगी कि कितने मार्क्स आएंगे स्कूल के हिसाब से, जो आपकी स्कूल में परफॉर्मेंस रही होंगी। और यहीं पर वो टाइम है जब स्कूल वाले टीचर्स थोड़े से हावी हो जाते हैं। प्री Boards आपने दिए होगा कि बहुत जेई जेई करते थे, क्या हुआ जेई मेंस के अंदर, ऐसे हो सकते हैं कटाक्ष पे आपके ऊपर चल रहे हों। उन सब बातों को नलीफाई कीजिएगा, पैनिक मत कीजिए। यूनिट वाइज चैप्टर वाइज आप इनको देखिए और उन क्वेश्चंस को लिखने की प्रैक्टिस कीजिए, है ना। शॉर्ट वाले आंसर्स में ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, बट जो थोड़े से शॉर्ट वेरी शॉर्ट को लिखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं, बस शॉर्ट और लॉन्ग और जो पैसेज वाले क्वेश्चंस हैं शॉर्ट्स वाले, उसको थोड़ा आप डिटेल में लिखने की कोशिश करें। हैंड राइटिंग पर फोकस करिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं जानता हूँ जो इन सिंबल्स को यूज़ में लेते ही नहीं हैं, वो इम्प्लाइज और इक्वल का साइन में बड़े कंफ्यूज रहते हैं, है ना। तो थोड़ा इनका नोटेशन और लिखने का तरीका सुनिएगा। वैसे बहुत से बच्चों को जानता हूँ जो रैंडम लिखते हैं वो हर बार इक्वल टू की जगह ये लगाते फिरते हैं, है ना। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा रिप्रेजेंटेशन पर, क्योंकि मार्क्स उसी के हिसाब से आएंगे। और हैंड जो हैंड राइटिंग है उस पर वर्क कीजिएगा। तो ये हुआ यूनिट वाइज इनका पूरा क्राइटेरिया कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। पूरी बातों को ब्रीफ करते हुए यही है, Mathematics का exam चाहे आप देखेंगे मेंस का हो, बोर्ड का हो या जेई एडवांस का हो, Mathematics वैसे भी किंग है, तो इससे ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। जो स्ट्रेटजीज मैंने आपको अभी बताई है उसके हिसाब से आप फॉलो कीजिए। और अगर आपको किसी और तरह के सेशंस आप बोर्ड स्पेसिफिक चाहते हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो गाइज, मैं आपको Mathematics मेंटर ओम शर्मा आपको ऑल द बेस्ट बोलता हूँ, जो आपके एग्जामिनेशन अब शुरू होने वाले हैं। बोर्ड के एग्जामिनेशन के आसपास हम एक बार फिर से मिलेंगे जब हमारा मैथ्स का पेपर आ रहा होगा। Okay, all the best.